नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
चलिए प्रिंटर से हमको आगे बढ़ना है। पिछले सेशन में इससे पहले सारी चीज़ें कवर करा था और प्रिंटर को मैं ओवरव्यू दिया हुआ था कि प्रिंटर को दो आधार पर वर्गीकरण किया गया है, एक प्रिंट करने की क्षमता के आधार पर और एक प्रिंट करने के तरीके के आधार पर। तो उसको मैं फिर से बताता हूँ, फिर आज हम लोग वैसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर कर चुके हैं, बट आज और देख लेंगे। प्रिंटर को दो भागों में बांटा गया है। प्रिंटर को अगर प्रिंट करने की क्षमता के हिसाब से देखें, क्षमता के हिसाब से देखें तो तीन प्रकार के प्रिंटर मिल जाएंगे आपको। पहला मिलेगा कैरेक्टर प्रिंटर, क्या कैरेक्टर, दूसरा लाइन प्रिंटर, तीसरा पेज प्रिंटर। आपको कैरेक्टर प्रिंटर का उदाहरण देखना है तो उसको कैसे याद किए थे, C D D T, C D D T, C से कैरेक्टर याद रहेगा, डी से डॉट मैट्रिक्स, डी से डेजी व्हील, टी से थर्मल, लाइन, और अच्छा एक और इंक जेट भी याद रख लेना, आई इंक जेट है ना। लाइन प्रिंटर कोई लाइन मारेगा तो आप उसको बोलोगे, क्या बोलोगे, बी सी डी के बस बोलोगे, के से कुछ नहीं था, बी से बैंड, सी से चेन, डी से ड्रम। पेज प्रिंटर में आता है लेजर प्रिंटर, कौन सा प्रिंटर आता है, लेजर प्रिंटर। एक अगर हम देखें इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट के हिसाब से, तो non impact printer, non impact printer का क्या था, लेजर लाइट करके याद किए थे, एल आई टी, एल से लेजर, आई से इंक जेट, टी से थर्मल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है क्योंकि यहाँ से पूछा जाता है कि कौन सा नॉन इंपैक्ट है, कौन सा इंपैक्ट है। बच, बचपन से व्यापम ऐसे ही पूछ रहा है, कई सालों का ऐसे ही पूछ रहा है, नॉन इंपैक्ट कौन सा, इंपैक्ट कौन सा, और दूसरा कुछ पूछ ही नहीं रहा है। ठीक है, चलो तो इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है इसमें, ये इंपॉर्टेंट है जैसे सपोज डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में क्या क्या चीज़ लगे हुए होते हैं, उस इंस्ट्रूमेंट में क्या क्या और आइटम फिट है, उसको हमको याद रखना पड़ता है। लेजर प्रिंटर कैसे काम करता है, क्या क्या टोन्ड इंक होते हैं, आयनाइज्ड इंक होते हैं, लिक्विड होता है, ड्राई पाउडर होता है, कितने कितने प्रकार के कलर होते हैं, ये सारे सवाल पूछे जाते हैं जिसको हम थ्योरी पढ़ते पढ़ते कवर कर लेंगे। और उसमें मैं बता भी दूंगा कि इंपॉर्टेंट क्या है क्या नहीं। प्रिंटर एक हाँ ये तो मैं खरे कहाँ से कर लिया था, यहाँ से इंपॉर्टेंट कर, प्रिंटर की क्षमता के आधार पर वर्गीकरण कैरेक्टर प्रिंटर उस ऊपर कर चुके हैं ना, तो नहीं बता रहा उसको। ऐसा प्रिंटर जो एक बार में एक या एक से अधिक कैरेक्टर को प्रिंट करता हो तो वो कैरेक्टर प्रिंटर कहलाता है, या टाइपराइटर के सिद्धांत पर काम करता है। इसकी स्पीड क्वालिटी को कैरेक्टर पर सेकंड में मापा जाता है। कैरेक्टर प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है, अपवाद है थर्मल इंकजेट, इस पॉइंट को छोड़ो। उदाहरण क्या है, डेजी व्हील है, डॉट मैट्रिक्स है, थर्मल है, इंकजेट है, ये तो मैं बता दिया। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर एकमात्र ऐसा कैरेक्टर प्रिंटर है जो ग्राफिक्स को प्रिंट कर सकता है। ओके, ये पॉइंट में डाउटफुल था। अच्छा, यहाँ तक भी आई थिंक मैं करा चुका हूँ, ऐसा लग रहा है मुझे। प्रिंट करने के तरीके के आधार पर यहाँ से मुझे बताना है, सॉरी है ना, यहाँ से बताना है, यहाँ से बताते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर, इंपैक्ट अर्थात दबाव या टक्कर से होता है, अर्थात ऐसा प्रिंटर जो कागज पर रिबन व कैरेक्टर को हैमर से चोट करके छपाई करता है, इसे इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं। मतलब ऐसे टच करके प्रिंट करना। इंपैक्ट प्रिंटर ऐसा प्रिंटर है जिसमें प्रिंटिंग हेड से पेपर पर बलपूर्वक लेटर प्रिंट किया जाता है। प्रत्येक अक्षर को स्याही लगे रिबन पर पिन या हथौड़े से मारकर कागज पर मुद्रित किया जाता है। Impact printer non impact printer की अपेक्षा धीमा होता है। क्यों धीमा? अरे यहाँ पे एक एक बार ठक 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 करके प्रिंट कर रहे हैं। लेजर प्रिंटर या इंकजेट प्रिंटर में देखोगे इंक छिड़का जाता है या ऐसे साइंस से प्रिंट हो जाता है लेजर प्रिंटर में, तो उसमें जल्दी प्रिंट होता है, समय कम। एक सेकंड बच्चों मुझे समय देंगे, आवाज आ रहा है बस, ठीक, चलिए, तो समय कमी लगेगा। इंपैक्ट प्रिंटर से प्रिंटिंग के समय शोर होता है, हाँ जब ठक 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 आवाज करेगा तो शोर करेगा ही। इंपैक्ट प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है। इंपैक्ट प्रिंटर के उदाहरण क्या है, डॉट मैट्रिक्स है, डेजी व्हील है, सारे जो लेजर लाइट वाला उदाहरण दिया था ना, लाइट लेजर इंकजेट थर्मल, उसको छोड़ के जितने भी हैं सब के सब इंपैक्ट प्रिंटर। तो कुछ प्रिंटर को हम देख लेते हैं, पूरा तो मैं पढ़ जरूर दूंगा लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो हम जानेंगे। जैसे डॉट मैट्रिक्स में क्या इंपॉर्टेंट है, डॉट मैट्रिक्स पहला कंप्यूटर प्रिंटर कौन सा है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। इसका आविष्कार किसने किया था वो इंपॉर्टेंट है, तो इसका आविष्कार किया था 1925 में रुडोल्फ हेल ने। क्या? रुडोल्फ हेल ने, ठीक है। तो उसको ऐसे याद कर लिया, रुडोल्फ से ना एडोल्फ हिटलर याद आता है, एडोल्फ हिटलर, तो एडोल्फ हिटलर सबको डांटता था ना, डांटता था, डांटता था कौन, एडोल्फ हिटलर, तो एडोल्फ से रुडोल्फ कर लेना। 1925 में इसका आविष्कार किया गया था। अब इसमें क्या क्या यूज होता है याद रखना, रिबन होल्डर और ड्राइव बेल्ट, ये कई बार पूछे क्वेश्चन है। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में के दो हिस्से होते हैं, रिबन होल्डर और ड्राइव बेल्ट, इस बात को आप याद रखेंगे। इसके अलावा क्या क्या लिखा हुआ है इस प्रिंटर में, प्रिंट हेड लगा होता है जिससे कागज से टक्कर के कारण प्रिंट होता है। इसमें एक टाइम पर एक ही कलर से प्रिंट हो सकता है, इसलिए इसे मोनोक्रोम प्रिंटर भी कहते हैं, मोनोक्रोम सिंगल कलर होता है। इस प्रिंटर के दो हिस्से होते हैं, ribbon holder, drive belt. Dot matrix printer के हेड में पिन का मैट्रिक्स होता है जो सात नौ चौदह अठारह और चौबीस के मैट्रिक्स में होता है। इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, याद नहीं रखना इसको, है ना। यह करेक्टर प्रिंटर है जो डॉट या पिन के द्वारा प्रिंट करता है तथा इसके लिए प्रिंटिंग रिबन का प्रयोग किया जाता है। तो कैरेक्टर प्रिंटर ये तो हम देखिए सी डी डी टी करके याद किए थे नहीं।
यह कैरेक्टर कुछ ही फॉन्ट्स में प्रिंट कर सकता है, बहुत सारे वैरायटीज अवेलेबल नहीं रहते। इस प्रिंटर द्वारा ग्राफ और रेखा चित्र उकेरे जा सकते हैं, परंतु इसकी गुणवत्ता उतनी अच्छी नहीं होती जिस प्रकार आप चित्र में देख सकते हैं। ये देखो, इस, इसका डिजाइनिंग हमको नहीं याद रखना है ना, ये कोई काम का नहीं है कैसे प्रिंट करता है, ठीक। बस क्वेश्चन व्यापम में ये पूछा गया था सिक्वेंशियल प्रिंटर कौन सा है। सिक्वेंशियल प्रिंटर का उदाहरण है डॉट मैट्रिक्स। ऐसे लाइन से ऐसे याद रखना ना, सीक्वेंस वाइज एक, एक बार ऐसे टाइप करना तो एक बार में होगा नहीं, जैसे योगेंद्र लिखना तो Y O G E sequence wise type होगा, इस प्रकार से आप याद रख लेना। लेजर में एक बार में टाइप हो जाता है, तो सिक्वेंशियल प्रिंटर का उदाहरण अगर पूछे तो डॉट मैट्रिक्स एक सिक्वेंशियल प्रिंटर है। इसका स्पीड सीपीएस में मापा जाता है, सीपीएस का फुल फॉर्म याद रख लीजिएगा, कैरेक्टर पर सेकंड। यह टाइपराइटर के समान काम करते हैं, जैसे टाइपराइटर में ठक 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 करके एक एक बार में टाइप करते हैं, वैसे ये भी होता है। इसकी क्वालिटी को डॉट्स पर इंच में मापी जाती है, ये इंपॉर्टेंट याद रखना, डीपीआई डॉट्स पर इंच में मापी जाती है। यूज अकाउंटिंग और बिलिंग में होता है। इसका संचालन लागत कम होता है और क्वालिटी भी कम होती है, कॉस्ट भी कम होता है और प्रिंटिंग क्वालिटी भी कम होती है। Daisy wheel printer, daisy wheel printer में मैं फोटो में लास्ट टाइम दिखाया था, ऐसे लाइन से एक ये सर्कल बना हुआ है, व्हील है, जिसमें सब तरफ कुछ ना कुछ अक्षर सिंबल ये सब लिखे हुए हैं। तो यह ठोस मुद्रा अक्षर मतलब सॉलिड फॉन्ट वाला इंपैक्ट प्रिंटर है। इसका नाम डेजी व्हील इसलिए दिया गया है कि उसकी प्रिंट हेड की आकृति एक पुष्प गुलबहार डेजी से मिलती जुलती है। ये ऐसा फूल ऐसा रहता है ना, इसमें इस प्रकार का फूल, बोले सर ये कौन सा फूल है, तो सूरजमुखी दिख रहा है, सूरज जैसा, ऐसी है डेजी जैसा। यह लेटर क्वालिटी प्रिंटिंग सुविधा देता है। जिस प्रकार चित्र में दर्शाया गया डेजी व्हील प्रिंटर में एक प्रिंटिंग व्हील होता है जिसमें चारों तरफ स्पोक्स होते हैं। इन स्पोक्स के ऊपर पैटर्न पर ठोस फॉन्ट छपे होते हैं। व्हील क्षैतिज दिशा में घूमकर प्रिंट की स्थिति पर आता है और हैमर द्वारा स्ट्राइक करके कैरेक्टर प्रिंट करता है। तो इसका पूरा मैकेनिज्म हमको नहीं जानना। यह एक रंग के कैरेक्टर प्रिंट कर सकता है, इसमें ग्राफिक्स चित्र प्रिंट नहीं कर पाते। यह भी कैरेक्टर प्रिंटर है। और गोल्फ बॉल प्रिंटर, ये पूछा जा चुका क्वेश्चन है, गोल्फ बॉल प्रिंटर किसका उदाहरण है, तो डेजी व्हील का ही उदाहरण है। तो व्हील मतलब चक्का, बॉल, ये सब रिलेट कर सकते हो उसको, है ना। लाइन प्रिंटर, लाइन प्रिंटर इसमें कैरेक्टर की बजाय एक लाइन एक बार में छापा जा सकता है। इसके छापने की गति 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट होती है। इसको एलपीएम में मापा जाता है, लाइन पर मिनट। इसके तीन प्रकार हैं, बीसीडी के करके याद किए थे नहीं, बीसीडी के बी से बैंड, सी से चैन, डी से ड्रम प्रिंटर। अब ड्रम प्रिंटर में क्या क्या होता है एक बार याद रख लेंगे, बाकी उतना इंपॉर्टेंट है नहीं है, उतना है नहीं ना इंपॉर्टेंट ये तीनों को, बट मैं एक बार रीड मार देता हूँ आपकी सुविधा के लिए, क्योंकि आप मारोगे नहीं। यह एक लाइन एवं इम्पैक्ट प्रिंटर है। यह प्रिंट के लिए ड्रम, रिबन और प्रिंटर हेड तथा हैमर का यूज करता है। इसको याद रखना, ड्रम, रिबन, प्रिंटर हेड तथा हैमर का यूज करता है। जैसा कि चित्र में दिखाया हुआ है, कोई मैकेनिज्म याद करने की जरूरत नहीं है। ड्रम तेजी से घूमता है, ये भी छोड़ो इसको।
ये कुछ काम का नहीं है। चैन प्रिंटर, यह एक लाइन एवं इम्पैक्ट प्रिंटर है। इस प्रिंटर में तेज घूमने वाले चैन, रिबन और हैमर का यूज होता है। हाँ, फिर इसके बाद कोई इसका मैकेनिज्म याद नहीं रखना। बैंड प्रिंटर भी लाइन और इम्पैक्ट प्रिंटर है, ठीक। नॉन इम्पैक्ट पर आते हैं। नॉन इम्पैक्ट में इस तरह का प्रिंटर कागज पर चोट नहीं करता, दूसरे तरीके से प्रिंट करता है। जैसे हो सकता है इंक का छिड़काव कर दे तो बिना टच के मैं यहाँ से ऐसे छिड़काऊंगा तो टच करके हुआ क्या, नहीं, छिड़का दिया तो इंक लग गया। हो सकता है मैं हीट प्रोड्यूस करके उसमें प्रिंट कर दूँ, हो सकता है लाइट के माध्यम से प्रोड्यूस कर दूँ। तो अलग अलग मेथड हैं। जैसे देखो, इस तरह के प्रिंटर कागज पर चोट नहीं करते, बल्कि विभिन्न तरीकों से विद्युत रासायनिक विधि से इंक की फुहार कागज पर होती है जिससे प्रिंट हो जाती है। रेखा चित्र, ग्राफ, टेक्स्ट, किसी भी प्रकार का प्रिंट रंगीन में भी प्राप्त कर सकते हो। होता है कि नहीं होता? कलर प्रिंटर में किसी भी टाइप का प्रिंट आप ले सकते हो। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त नहीं की जा सकती। यह प्रिंटर शोर नहीं करती, इनकी गति तीव्र होती है तथा क्वालिटी भी अच्छी होती है। हालांकि थोड़ा बहुत शोर होता है, बहुत ऐसे देखना, मेरे पास, हमारे पास इंकजेट प्रिंटर है तो हमें मालूम है, तो थोड़ा बहुत शोर होता है, लेकिन इम्पैक्ट प्रिंटर की तुलना में बहुत ज़्यादा शोर नहीं होता। इसकी गति भी फास्ट होती है और क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर मोनोक्रोम और कलर दोनों प्रकार का हो सकता है, दोनों ले सकते हो। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में कागज और प्रिंट सतह के बीच सीधा संपर्क नहीं होता, हाँ मतलब ऐसे टच नहीं होता। कुछ महत्वपूर्ण नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, ये लेजर लाइट करके मैं याद ही कराती था, एल से लेजर, आई से इंकजेट, टी से thermal printer. Inkjet printer, inkjet printer में क्या क्या इंपॉर्टेंट है मैं बताता हूँ आपको। यह एक कैरेक्टर प्रिंटर भी है, याद रखना, कैरेक्टर वाला याद है ना, C C D T, C D D T और आई भी था। यह प्रिंट करने के लिए रासायनिक स्याही का उपयोग किया था। हाँ, इसको याद रखना, इसमें इंकजेट प्रिंटर में क्या एक रासायनिक स्याही होती है, इंक होता है, जो कि एक कार्ट्रेज में भरी होती है, कार्ट्रेज चेंज करना पड़ता है। तो हमारे पास भी इंकजेट प्रिंटर है, या तो उसका पूरा कार्ट्रेज चेंज कर दो, वो थोड़ा महंगा होता है, और इंक भी बीच बीच में लाते हैं। इसमें जो इंक डलता है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, लेजर वाले में ना ड्राइड फॉर्म में होता है। जैसे चित्र में आप देख सकते हैं, एक स्लाइडिंग बेल्ट है जिस पर कार्ट्रेज लगा हुआ है, जो ड्राइविंग बेल्ट के माध्यम से बाएं से दाएं गति करता है और पेपरों पर अक्षरों को स्प्रे करके प्रिंट करता है। ठीक है, इसमें कार्ट्रेज के चार चैम्बर बने होते हैं जिनमें लाल, काली, पीली और नीली रंग की गीली स्याही भरी होती है, गीली रहती, सूखी नहीं होती, और इन्हीं रंगों के मिश्रण के परिणाम स्वरूप रंगीन प्रिंट निकलता है। अब ये कलर आपको याद रखना है। कलर को कैसे याद रखोगे? देखो मॉनिटर में भी मैं तीन कलर बताया था, रग्बी करके याद कर लेते, rugby, R G B, rugby, red green blue. इसको कैसे याद रख लेना, इंकजेट में जो चार चैम्बर बने होते हैं जिसमें कौन कौन से कलर होते हैं, तो चार कलर को कैसे याद रखना, आसमान के कलर से। जैसे आसमान सुबह लाल दिखाई देता, शाम को लाल पीला दिखाई देता, तो लाल और पीला तो हो ही गया। एकदम सुबह की बात कर रहा हूँ, एकदम शाम की बात कर रहा हूँ, जब सूरज निकलता है और ढलता है तब। फिर रात में काला हो जाता है और जो सुबह देखोगे तो नीला रहता है आठ दस नौ बजे के हिसाब से। तो सारे के सारे आसमान के कलर हैं, वो याद रख लेना आप, है ना।
यह मोनो तथा कलर दोनों हो सकता है, मतलब ब्लैक एंड व्हाइट वाला भी हो सकता है और कलर प्रिंटर भी हो सकते हैं। स्याही के लिए कार्ट्रेज का उपयोग होता है। इसकी स्पीड कम होती है और खर्चीला होता है। इसमें प्रिंट गुणवत्ता अच्छी होती है। देखो जो इंकजेट प्रिंटर की बात करें ना, मैं आपको अगर जब आप प्रिंटर लेने जाओगे तो आजकल जो प्रचलन में है वो डॉट मैट्रिक्स वो सब आउटडेटेड हो गया, नहीं काम आता। लेजर प्रिंटर की बात आएगी, इंकजेट प्रिंटर, यही दो प्रिंटर ज़्यादा चलते हैं। और एक और नया वाला आया इंक टैंक, जिसके बारे में हम किताब में नहीं पढ़ते, बट अगर लेने जाओ तो ये भी काम कराता है इंक टैंक। फिलहाल मैं इसकी बात करता हूँ लेज़र। इसका जो परचेजिंग कॉस्ट होगा ना, परचेजिंग कॉस्ट ये बहुत महंगा आएगा, लेज़र प्रिंटर बहुत महंगा है। इंकजेट थोड़ा सस्ता आएगा, ये प्रिंटर तो महंगा है और ये सस्ता है, लेकिन उसके बाद जो स्याही का कॉस्ट आता है ना, ये इसमें कम होता है। मतलब प्रिंटिंग कॉस्ट, परचेजिंग कॉस्ट महंगा, प्रिंटिंग कॉस्ट सस्ता। ये परचेजिंग कॉस्ट सस्ता इसके कंपैरिजन में, लेकिन प्रिंटिंग कॉस्ट महंगा पड़ जाता है। कोई भी दुकानदार आपको जो पचास पैसे, पचहत्तर पैसे या एक रुपए में प्रिंट करके दे रहे हैं ना, वो इंकजेट से कर ही नहीं सकता। इंकजेट में उतना उसको लागत नहीं पड़ेगा, वो दो रुपये, तीन रुपये, पाँच रुपये लेगा। लेजर प्रिंटर वाले ही एक रुपये में प्रिंट करके देते हैं, ठीक। इंकजेट वाला ज़्यादा ही लेगा आपसे, है ना। प्रिंट क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, प्रिंट क्वालिटी 300 डॉट पर इंच होती है। इसमें एक प्रिंट हेड होता है, इसको याद रखना, जिसमें चौंसठ छोटे छोटे नोजल हो सकते हैं। याद रखना, चौंसठ छोटे छोटे नोजल होते हैं जो एक जेट स्प्रे की तरह काम करते हैं, वहीं से इंक का छिड़काव होता है। लेकिन सर इंक छिड़क छिड़कता होगा तो, तो फैल जाता होगा, नहीं फैलता, क्योंकि वो इंक कैसा रहता है, आयोनाइज्ड इंक रहता है। आयोनाइज्ड इंक का छिड़काव करके प्रिंट किया जाता है। इंकजेट प्रिंटर में कलर कार्ट्रेज का खर्चा बहुत अधिक होता है, इन्हें बार बार बदलना पड़ता है और जिससे अन्य प्रिंटरों की अपेक्षा ये थोड़ा महंगा है। मतलब वो कार्ट्रेज के हिसाब से, मतलब प्रिंटिंग कॉस्ट महंगा है ना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दिया। लेजर प्रिंटर यह एक पेज प्रिंटर का प्रकार है जो कि फोटोकॉपी तकनीक, जीरोक्स तकनीक पर आधारित है। इसमें ये सारे मैकेनिज्म लिखे हैं जो मैकेनिज्म हमको काम का नहीं है। इसे हार्ड एंड प्रिंटर भी कहा जाता है। यह प्रिंट करने के लिए फोटो कंडक्टिव ड्रम, ये सबको याद रखना, photo conductive drum, laser beam, आयनित सूखी स्याही मतलब आयनाइज्ड ड्राई इंक और टोनर कार्ट्रेज का प्रयोग होता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कई बार पूछा जा चुका है। लेजर प्रिंटर प्रिंट करने के लिए प्रकाशकीय किरण या लेजर बीम का यूज करता है। यह लेजर बीम को लेंस में फोकस करता है और लेजर बीम लेंस से परिवर्तित होकर ड्रम पर पड़ती है। फोटो कंडक्टिव ड्रम, जिसे तस्वीर ग्राही ड्रम भी कह सकते हैं, यह लेजर की किरणों से गर्म हो जाता है और लेजर की किरणों से गर्म हुए ड्रम कार्ट्रेज की सूखी स्याही को अपने ऊपर चिपका लेती है और ड्रम पर चिपके हुए स्याही पेपर पर अक्षर के रूप में पेस्ट हो जाते हैं। लेकिन एक मैकेनिज्म हमारे काम का नहीं है, क्या क्या यूज होता है वो जरूर याद रखना। Conductive drum, laser drum, ionised ink दिया हुआ है तो समझ सकते हो।
इसमें सूखी स्याही, पाउडर इंक या ड्राइड इंक का यूज किया जाता है, जो कि एक आवेशित होती है, आवेशित होती है मतलब चार्ज होती है। इसमें लेजर बीम की सहायता से प्रिंट होता है। इसमें प्रयुक्त लेजर सेमी कंडक्टर होता है, इस बात को भी याद रख लेना। यह भी मोनोकलर मतलब ब्लैक एंड व्हाइट वाला भी हो सकता है और रंगीन भी हो सकता है। यह प्रेस प्रिंटर के अंतर्गत आता है। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है, स्पीड भी बहुत अच्छी होती है। इसका यूज कहाँ होता है? डेस्कटॉप पब्लिशिंग में किया जाता है। प्रिंटिंग क्वालिटी 300 डीपीआई होती है, उससे भी अच्छा होता है। इसमें एक बेलनाकार ड्रम होता है जिसे फोटो रिसेप्टर भी कहा जाता है, इस बात को भी याद रखना। बेलनाकार ड्रम फोटो रिसेप्टर किसमें? लेजर प्रिंटर में। अब ये पूरे प्रिंटर के प्र-, प्रकार दे दिए हैं। अब यहाँ पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन, अच्छा थर्मल प्रिंटर को बताना बचा है, इसको भी देख लेते हैं, फिर मैं क्वेश्चन पे आऊंगा। थर्मल प्रिंटर, इसमें इंक का उपयोग नहीं होता, तो क्या होता है, थर्मोक्रोमिक पेपर यूज होता है, मतलब उसमें पहले से केमिकल में डूबा हुआ एक पेपर रहता है, तो जब हीट देते हैं ना तो वो केमिकल में, केमिकल के वजह से वहां पे कालापन आ जाता है। इसमें थर्मोक्रोमिक पेपर रासायनिक युक्त विशेष कागज का यूज होता है। इसमें हीटर लगा होता है जो पेज को काला करता है। इसकी स्पीड सभी प्रिंटरों से तेज होती है। ये कैरेक्टर प्रिंटर है। थर्मल फ्लैट बेड प्रिंटर का एक प्रकार है, ये thermal printer flat bed printer का एक प्रकार है, ठीक है। अब देखो इसमें बहुत बार क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में सबसे अच्छी क्वालिटी किसमें प्रिंट होती है, सबसे अच्छी क्वालिटी, सबसे अच्छी क्वालिटी कौन देता है? तो याद रखना कोई भी प्रिंटर दे, अगर साथ में लेजर प्रिंटर है तो आपका आंसर हमेशा क्या होगा, लेजर प्रिंटर होगा। लेकिन लेजर प्रिंटर के साथ साथ कभी अगर प्लॉटर दे दे, प्लॉटर, प्लॉटर क्या, जैसे फ्लैक्स वगैरह निकालना होता है ना तो प्लॉटर का यूज होता है, वो भी प्रिंट ही कर रहा है, वो भी तो प्रिंट कर रहा है। तो लेजर प्रिंटर के साथ साथ अगर प्लॉटर दे और पूछे कि सबसे अच्छी क्वालिटी किसमें होगी, कौन से प्रिंटिंग में होगी, तो लेजर को ना चुन के आपको प्लॉटर को चुनना पड़ेगा, ठीक। जैसे हमारा फ्लैक्स होता है, हम बड़े बड़े फ्लैक्स होर्डिंग में लगवाते हैं तो वो प्लॉटर से निकलता है, लेजर प्रिंटर से नहीं निकलता। ये चार्ट दिया हुआ है, बॉक्स दिया हुआ है, इसको आप याद रख लीजिएगा, आसान कर दिया इसको, है ना। थ्री डी प्रिंटिंग ये अभी बात की तकनीक है। ये थ्री डी प्रिंटर का देखो उसका कंसेप्ट कौन लेके आया, तो चार्ल्स हुल ने लेके आया उन्नीस सौ अड़तालीस में। स्टीरियो लिथोग्राफी ये क्या है पता नहीं, वो मेरे ख्याल से उससे संबंधित कोई इंस्ट्रूमेंट होगा। यूज़ कहाँ कहाँ कर सकते हैं, मेडिकल में, ये सारी जगह यूज़ कर सकते हैं, रीड मार लेना। नोट क्या है, स्टेटी विश्व की पहली इलेक्ट्रिक कार है जिसे थ्री डी प्रिंटिंग के माध्यम से बनाया गया था। अभी जो थ्री डी प्रिंटर है देखना, इसका परिभाषा देखना, और संभव हो भी जाए क्या पता, थ्री डी प्रिंटर एक भविष्य का प्रिंटर है। मतलब राहुल गांधी का एक ठोक बीच में शॉर्ट क्लिप वायरल कर दिए थे, हालांकि उनका पूरा सेंटेंस वायरल नहीं हुआ, बस एक शॉर्ट क्लिप वायरल हो गया, इधर से आलू डालो इधर से सोना निकलेगा, ऐसा मशीन बनाऊंगा इधर से आलू डालूंगा इधर से सोना निकलेगा। तो जो आलू डाल के सोना निकालने जैसा थ्री डी प्रिंटर है। डेस्कटॉप से जुड़ा प्रिंटर किसी ठोस वस्तु को प्रिंट करने में सक्षम होगा। जैसे भैया पेन चाहिए, ये एक पेन डाले ले भैया, कॉपी मारे दस ठोक पेन हो गया, पॉसिबल भी ठीक।
यह योगात्मक प्रक्रियाओं का उपयोग करके डिजिटल फ़ाइल में तीन आयामी, तीन अक्ष एक्स वाई जेड मज़बूत वस्तुओं को तैयार करने की प्रक्रिया है। देखो अभी मनगढ़ंत वाली बातें हैं, बाद में संभव हो पाया तो हो पाया, अभी फ़िलहाल काम करना ही है, इसको छोड़ते हैं। नेटवर्क प्रिंटर क्या है? नेटवर्क प्रिंटर एक वायरलेस प्रिंटर होता है जो कंप्यूटर से वायर के माध्यम से नहीं जुड़ा होता है। नेटवर्क प्रिंटर से हम एक स्थान से बैठकर किसी अन्य स्थान पर स्थिर प्रिंटर पर प्रिंट प्राप्त कर सकते हैं। ये कैसा होता है? वाईफाई के माध्यम से होता है, ब्लूटूथ के माध्यम से होता है। जैसे हमारे पास भी प्रिंटर है तो हमने वाईफाई ब्लूटूथ वाला नहीं लिया, उसमें स्पीड स्लो हो जाता है ऐसा सोच के, तो उसको केबल के साथ कनेक्ट करके ही प्रिंट करना होता है। या तो वो सिस्टम में कनेक्टेड रहेगा, मोबाइल से कनेक्टेड रहेगा, लेकिन कनेक्ट होकर ही प्रिंट होगा। ब्लूटूथ या वाईफाई के माध्यम से उसको कनेक्ट करेंगे ना, तो हम यहाँ से अपने मोबाइल में भी इंस्ट्रक्शन देंगे, अगर कनेक्टेड रहेगा ब्लूटूथ से वहाँ से प्रिंट हो जाएगा। तो यह network printer. Fax machine, fax machine के बारे में भी सुन लो। हाँ, यहाँ से क्वेश्चन तो पूछे नहीं गए हैं लेकिन आ सकता है। फैक्स मशीन की परिभाषा क्या है, पूरा नाम क्या है? फॉर अवे जेरोक्स, जिसे फेसिस्माइल या टेलीकॉपिंग भी कहा जाता है। फैक्स मशीन एक इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक रूप से और टेलीफोन नेटवर्क पर डॉक्यूमेंट भेजने के लिए किया जाता है। बोलते हैं ना फैक्स कर दो, डॉक्यूमेंट फैक्स कर दो, वही फैक्स मशीन के द्वारा किसी डॉक्यूमेंट्स को इलेक्ट्रॉनिक तकनीक द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत ही कम समय में भेजा जा सकता है। Fax machine input output unit की तरह उपयोग में लाया जाता है, अर्थात किसी डॉक्यूमेंट्स को भेजते हैं तो वह ट्रांसमिटिंग मोड पर तथा प्राप्त करना हो तो रिसीविंग मोड में सेट हो जाता है। तो भेजना हो तो आउटपुट दे दिया, लेना हो तो इनपुट हो गया, मतलब इनपुट आउटपुट दोनों के रूप में काम करता है, भेजता भी है रिसीव भी करता है। इसका आविष्कार किसने किया था? तो ना अलेक्जेंडर बेन द्वारा किया गया अठारह में, इसको याद रख लीजिएगा, अलेक्जेंडर बेन। इसके तीन भाग होते हैं, स्कैनर, मॉडेम और प्रिंटर। स्कैनर, इसके द्वारा डॉक्यूमेंट को ब्लैक एंड व्हाइट स्पॉट में स्कैन किया जाता है। मॉडेम क्या करता है, मैंने बताया, मॉडेम का पहले यूज बता चुका हूँ, मॉडुलेटर डीमॉडुलेटर उसका फुल फॉर्म होता है। एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करता है। प्रिंटर, इक्कीसवीं सदी के पूर्व पुराने फैक्स मशीनों में थर्मल प्रिंटर का यूज किया जाता था, किंतु नए फैक्स मशीनों में इंक जेट और लेजर प्रिंटर का व्यापक रूप से यूज होता है। अब आता है प्लॉटर, और प्लॉटर सबसे अच्छी क्वालिटी देने वाला मशीन है। प्रिंटर के अंतर्गत नहीं आता, लेकिन प्रिंटिंग का ही काम करता है। इसका उपयोग बड़ी ड्राइंग, चित्र, पोस्टर बनाने के लिए किया जाता है। मैकेनिकल वस्तु के ब्लूप्रिंट, ऑटो कैड, कैड इत्यादि के लिए यूज किया जाता है। ये पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखना आप, है ना। चलो हाँ क्लास दे रहा हूँ, बोलो बोलो, ठीक। हाँ, यह कंप्यूटर से जानकारी को कागज पर चित्रात्मक रूप में अनुवाद करता है। सर्वोत्तम ग्राफिक्स प्लॉटर के द्वारा बनाया जाता है, एकदम बेस्ट क्वालिटी प्लॉटर से ही निकलती है। इसके दो प्रकार है, ड्रम पेन प्लॉटर और समतल प्लॉटर, फ्लैट बेड प्लॉटर। बस उतना याद रखना, इसके अंदर पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, है ना।
स्पीकर, स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है। कैसे आउटपुट डिवाइस है? देखो माइक लगा हुआ है, ये माइक्रोफोन है, माइक लगा, इससे मैं कंप्यूटर को, सिस्टम को कुछ दे रहा हूँ, मतलब इनपुट डिवाइस है। लेकिन अगर मैं ईयरफोन लगाए रहा हूँ या स्पीकर लगा रहा हूँ, वो तो आवाज़ मुझे देता है, मैं उससे ले रहा हूँ, वो मुझे आउटपुट दे रहा है। तो स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है, स्पीकर एक ऑडियो आउटपुट डिवाइस है। स्पीकर साउंड कार्ड से प्राप्त डिजिटल सिग्नल को एनालॉग ध्वनि सिग्नल में बदलता है। सामान्य शब्दों में कह सकते हैं कि यह डिजिटल ध्वनि तरंगों को साउंड के फॉर्म में बदलता है। यह एक मल्टीमीडिया डिवाइस है। स्पीकर का उपयोग साउंड ऑडियो फॉर्मेट के डेटा को आउटपुट करने के लिए भी किया जाता है। हेडफोन भी सेम टू सेम वही काम करता है। प्रोजेक्टर, स्कूल में पुराने कॉलेज में प्रेजेंटेशन देने के लिए प्रोजेक्टर लगा होता है ना, जहाँ पे ये कैमरा फिट है ना, वहीं पे प्रोजेक्टर फिट रह रहा है, और ये सामने एक वाइट स्क्रीन रहेगा या वाइट चार्ट, उसमें वो लाइट भेजता है और यहाँ पे सारी चीज़ें दिखेंगी। तो प्रेजेंटेशन के लिए पहले यूज़ किया था। प्रोजेक्टर हमें कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिख रहा है डिजिटल डेटा को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रोजेक्टर का उपयोग कंप्यूटर के आउटपुट को बड़ी स्क्रीन या पर्दे पर दर्शाने के लिए होता है। जैसे मूवीज भी चलती है ना, तो मूवी भी ऐसे ही सिस्टम पे काम करता है। प्रोजेक्टर का प्रयोग मनोरंजन, बड़ी मीटिंग, कॉन्फ्रेंस और प्रेजेंटेशन के लिए किया जाता है। प्रोजेक्टर लेंस और इमेज की, की बीच की दूरी को याद रखना, क्या बोलते हैं? थ्रोन डिस्टेंस। थ्रो, थ्रो फेंका जाए, मतलब कहाँ तक वो फेंक सकता है अपनी लाइट को, सारे डेटा को, तो थ्रोन डिस्टेंस कहते हैं। यह वह दूरी होती है जहां तक प्रोजेक्टर प्रोजेक्ट कर सकता है। वह सतह जहां पर हम प्रोजेक्ट व इमेज को वीडियो प्राप्त करते हैं तो उसे प्रेजेंटेशन या प्रोजेक्शन स्क्रीन कहते हैं। ये अगर ये मान के चलो व्हाइट एक चार्ट होता, वहां से ऐसे लाइट रोशनी आती तो इस पे पूरे डिस्प्ले होता, तो इसको मैं क्या बोलता, प्रोजेक्शन स्क्रीन बोलता। अब प्रोजेक्ट करने के तरीके और प्रोजेक्शन स्क्रीन के आधार पर प्रोजेक्टर के भी अलग अलग प्रकार है, जैसे CRT projector, LCD projector, DLP projector. इसका फुल फॉर्म बस याद रखना, डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं। सीआरटी कैथोड रे ट्यूब वाला, LCD liquid crystal display, DLP digital light processing projector. ये इनपुट आउटपुट डिवाइस सब मिक्स कर दिए हैं। अब महत्वपूर्ण बातों के साथ ये वाला चैप्टर हम खत्म करेंगे। ऑप्टिकल माउस का आविष्कार माइक्रोसॉफ्ट ने उन्नीस सौ निन्यानवे में किया था, ठीक है। मॉनिटर पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पिक्सल के गुणनफल को स्क्रीन रिजोल्यूशन कहते हैं। ये सारे एग्जाम में आए हुए पॉइंट्स हैं, उसको ऐसी लाइन से दे दिया है। तो ऑप्टिकल माउस का आविष्कार किसने किया? माइक्रोसॉफ्ट ने किया वन ट्रिपल नाइन में। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पिक्सल को क्या बोला जाता है? स्क्रीन रिजोल्यूशन बोला जाता है। दो पिक्सल के बीच की दूरी को डॉट पिच बोला जाता है। जितना ज़्यादा डॉट पिच होगा उतना ज़्यादा अच्छा होगा, उतना ज़्यादा क्वालिटी होगा। डिस्प्ले की इकाई किसमें नापी जाती है? डॉट्स पर इंच में। वीडीटी वीडियो डिस्प्ले टर्मिनल तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। एक स्मार्ट, एक इंटेलिजेंट और एक नॉर्मल जनरल प्रिंटर था। स्मार्ट, एक मिनट देखता हूँ, एक डम्ब टर्मिनल है ना, डम्ब टर्मिनल है, डम्ब पुराने देख चुके हैं। यूएसबी पोर्ट के माध्यम से इनपुट और आउटपुट डिवाइसों को जोड़ा जा सकता है, हाँ। और बहुत सारे अलग अलग पोर्ट भी हैं, जैसे कीबोर्ड और माउस को यूएसबी पोर्ट से भी जोड़ते हैं और पीएस टू पोर्ट से भी जोड़ते हैं। प्रिंटर को भी आप यूएसबी पोर्ट से जोड़ सकते हो या पैरेलल पोर्ट से जोड़ सकते हो। तो यूएसबी पोर्ट से इनपुट आउटपुट डिवाइस को जोड़ा जा सकता है। कंप्यूटर की स्क्रीन पर प्रदर्शित डिजिटल डेटा को एक सॉफ्ट कॉपी कहते हैं। कागज पर प्राप्त जानकारी को हार्ड कॉपी कहते हैं। हाँ, ये दिख रहा है तो ये सॉफ्ट कॉपी है, और कागज में इसी को मैं प्रिंट आउट निकाल लूँ तो वो हार्ड कॉपी हो जाएगा। सबसे उच्चतम क्वालिटी का प्रिंट प्लॉटर के माध्यम से प्राप्त होता है। अगर प्लॉटर नहीं है तब आप लेजर आंसर लोगे, और लेजर और प्लॉटर दोनों है तो प्लॉटर आंसर लोगे। सभी इनपुट और आउटपुट डिवाइस को मिलाकर पेरिफेरल डिवाइस बोलते हैं। पेरिफेरल डिवाइस मतलब जो कंप्यूटर से जुड़े हुए हैं, और कंप्यूटर से जुड़े हुए डिवाइस कौन कौन से होते हैं? इनपुट प्लस आउटपुट। तो इनपुट प्लस आउटपुट डिवाइस को क्या बोलाता है? पेरिफेरल डिवाइस बोलाता है। फ्लेक्स क्या होता है, थंडरबोल्ट क्या होता है, ये एक बार देख लेंगे। फ्लेक्स यह पॉलीविनाइल क्लोराइड से बनी शीट पर बड़े प्लॉटरों के माध्यम से प्रिंट किया जाता है, इसे हम फ्लेक्स कहते हैं। फ्लेक्स का प्रयोग बड़े आकार में प्रिंट करने के लिए किया जाता है। तो जो होर्डिंग पे बड़े बड़े पोस्टर लगे होते हैं ना, वो प्लॉटर से ही निकलते हैं, ठीक है। वो किससे निकलते हैं? प्लॉटर से। चलो, थंडरबोल्ट क्या है? थंडरबोल्ट यूएसबी सीरियल पोर्ट और पैरेलल पोर्ट सिस्टम कैबिनेट का वह स्थान है जहां पर पेरिफेरल डिवाइस को जोड़ते हैं। वही थंडरबोल्ट इनपुट और आउटपुट तकनीक है, ठीक है। थंडरबोल्ट इमेज दिखाता हूं आपको थंडरबोल्ट का। ये क्या है? थंडरबोल्ट है, इनपुट आउटपुट। देखिए नहीं, एक साइड दोनों साइड केबल ही रहता है। ये क्या है? थंडरबोल्ट केबल है, है ना। ये सारे के सारे थंडरबोल्ट केबल है। क्लियर, देख लिए। चलो, और क्या क्या लिखा हुआ है? Extra point, multi functional device वे डिवाइस होते हैं जो एक से अधिक कार्य कर सकते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था, नाम से क्लियर है, है ना। Multi functional device printing, scanning, photocopy तीनों एक साथ काम कर सकता है। कंप्यूटर में दर्ज अपरिष्कृत डेटा मतलब अनप्रोसेस्ड डेटा क्या कहलाता है? अनप्रोसेस्ड इन्फॉर्मेशन क्या कहलाता है? डाटा। मतलब डाटा जब प्रोसेस होता है, प्रोसेस होने के बाद उसको क्या बोलते हैं? इन्फॉर्मेशन बोलते हैं। तो जब ये इन्फॉर्मेशन अनप्रोसेस्ड है तो क्या कहलाएगा? डेटा कहलाएगा। टॉगल की किसको बुलाता है? कैप्स लॉक, नंबर लॉक या न्यूमरी लॉक और स्क्रॉल लॉक, या तीनों कंप्यूटर की कीबोर्ड की टॉगल कीज हैं। टॉगल कुंजी मतलब टॉगल कीज। टॉगल कीज का मतलब क्या होता है? मतलब ऑन ऑफ जिसको कर सके, कैप्स लॉक अगर ऑन है तो सारे लेटर ऐसे लिखाएंगे ए बी सी डी, अगर ऑफ है तो ऐसे लिखाएंगे ए बी सी डी। तो ऑन ऑफ ऑन ऑफ करने से फीचर बदल जा रहा है। न्यूमेरिक लॉक ऑन रहेगा तो नंबर लिखाएगा और नहीं तो उसके अंदर जो और पॉइंट्स हैं वो लिखाएंगे। स्क्रॉल लॉक में ये स्क्रीन स्क्रॉल, ये स्क्रॉल हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो ये स्क्रॉल लॉक ऑन हो गया। अब मैं ऑफ कर दूं, अब ये स्क्रॉल हो जाएगा ऐसा। डुप्लेक्सर एक ऐसा डिवाइस है जो कागज के दोनों तरफ प्रिंट करती है। आमतौर पे हम लोग प्रिंट निकालते हैं, जैसे लेजर प्रिंटर में भी आ, समझ लो डुप्लेक्सर भी रहता है किसी में, प्रिंट किए, मैं अपने इंकजेट प्रिंटर में प्रिंट करता हूँ तो एक साइड प्रिंट निकल जाता है, अगर मुझे दूसरे साइड करना ना तो उसको पेज को निकाल के फिर से पलट के डालना पड़ता है। लेकिन जहाँ पर डुप्लेक्सर लिखा रहता है, जैसे लेजर प्रिंटर में डुप्लेक्सर है, तो वो अपने आप ऐसे प्रिंट करेगा, फिर उसको खींचेगा, चेंज करके प्रिंट कर देगा। वो डुप्लेक्सर रहता है तब संभव पाए। डुप्लेक्सर एक ऐसा डिवाइस है जो कागज के दोनों तरफ प्रिंट करती है। ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट कीबोर्ड पर दो की संख्या में पाया जाता है, जबकि टैब केवल एक होता है। हाँ, ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट दोनों साइड माना जाता है, इधर भी लेफ्ट भी राइट भी, टैब लेकिन एक ही जगह मिलता है। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे, उसको दिया गया है। तो ये आपका तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर कवर हो गया, जो कि कौन था, इनपुट आउटपुट डिवाइस। ये सेशन कैसा लग रहा है, कंटिन्यू करना है नहीं करना है, कितनी तेज़ी से पढ़ाना है, एक दिन में आप कितना वीडियो चाह रहे हो वो मुझे कमेंट करके बताना, लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होगे सब्सक्राइब कर देना। पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो पीडीएफ मिलेगा आपको Telegram channel में। पीडीएफ कहाँ मिलेगा, Telegram channel में पीडीएफ मिलेगा। अब मेरे व्हाट्सअप भी चैनल बना हुआ है, व्हाट्सएप पे भी आप जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप चैनल भी। ये कमेंट बॉक्स में आपको सारे लिंक मिल जाएंगे, व्हाट्सएप चैनल में भी जुड़ जाना, वहाँ पे भी बहुत सारी जानकारी आपको मिलेंगे। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।